परिवार के साथ फैमिली गेट टूगेदर के लिए बुलाया था महेश ने अंतरा को बताया था कि धुरूफ की तब्याट ठीक ना होने की वज़ा से अंतरा को घर पर रुख कर धुरूफ का ध्यान रखना पड़ेगा लेकिन अंतरा को समझा गया था कि महेश नहीं चाहता था कि दुनिया को ये पता चले कि उसकी एक नाजाय जौलाद है फिर भी अंतरा ने महेश की बात मान ली थी फैमिली गेट टुगेदर वीकेंड पर था लेकिन फ्राइडे को महेश काम से चुट्टी लेकर लता और गायतरी को शौपिंग करवाने ले जा रहा था जाते वक्त लता और गायतरी एक बात पर सहमत हुए थे कि अब रुद्र से उमीद लगाने से कोई फाइदा नहीं है इसलिए गायतरी को अब नीरच कश्यप के फाइनेंसर यानि की बिग बॉस को टार्गेट करना है अपनी मा से सपोर्ट मिलने पर गायतरी काफे खुश थी क्योंकि गायतरी की जिंदगी का एक ही लक्ष था अमीर आदमी से शादी करो और जिंदगी भरैश करो वैसे भी गायतरी पहले से ही कामचोर थी ना ही उसे घर का काम करने में कोई इंट्रेस्ट था ना ही ओफिस का उसका ये मानना था कि मेहनत करने का काम आदमियों का है और तों को बस अपनी लाइफ एंजॉय करनी चाहिए गायतरी को ये भी खयाल आया कि अगर ये बिग बॉस अब्रॉड में रहकर बड़ा हुआ है तो वो बहुत ओपन माइंडिट होना चाहिए क्योंकि बाहर तो लड़के और लड़कियां अपने पार्टनर्स ऐसे बदलते हैं जैसे कि कपड़े बदलते हों इसलिए गायतरी का रुद्र से रिष्टा था उससे उस बिग बॉस को भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा गायतरी को खुद पर भरोसा था कि एक बार अगर उसका बिग बॉस के साथ वन नाइट स्टैंड हो जाए तो वो उसे आराम से अपने जाल में फसा लेगी गायतरी ये सब सोच रही थी तब लता ने धीमी आवास में गायतरी को चेताव नहीं दी अभी फिलहाल इस बात को अपने अंदर ही रखना और महेश को तो गलती से भी पता नहीं चलना चाहिए वरना वो बहुत गुस्सा हो जाएगा एक तो वैसे ही उसे बड़ी मुश्किल से मनाया है कि तुझे इस घर में कुछ दिनों तक रहने दे ये सुनकर गायतरी ने जवाब दिया इसमें गुस्सा होने की क्या बात है तुम्हारा पती वैसे भी इज़त का भूका है अगर मैंने उस बिग बॉस को पटा लिया तो महेश का भी तो नाम बढ़ा हो जाएगा ना और एक बार मेरी वज़ा से उसकी इज़त भड़ गई तो वो अंतरा की तरफ देखेगा भी नहीं गायतरी की बात सुनकर लता सोश में पढ़ गई महेश को सिर्फ अपनी इज़त की पढ़ी थी ये बात लता से जादा कौन बहतर जानता था अगर गायतरी ने बिना कोई गलती किये बिग बॉस को अपने जाल में भशा लिया तो महेश के दिल में गायतरी के साथ-साथ लता की भी इज़त भड़ जाएगी और अब अंतरा दोनों मा बेटी पर भारी पड़ रही थी इसलिए वैसे भी अंतरा से छुटकारा पाने का कोई ना कोई रास्ता तो ढूनना ही था लता को एहसास हुआ कि उसकी बेवकूफ बेटी ने आज पहली बार अपने दिमाग का इस्तिमाल किया था लता ये सब सोच रही थी तब महेश ने गाड़ी से आवाज लगाई अरे कितना टाइम है तुम लोगों को चलो जल्दी ये सुनते ही लता ने तुरंथा में जवाब दिया और फिर दोनों माबेटी जल्दी से गाड़ी में बैट गए अंतरा घर के दर्वाजे पर खड़ी गाड़ी को गेट से बाहर जाता देखती रही दोपहर होते ही धुरुफ को भूख लगी अंतरा ने उसके लिए दल्या बनाया और धुरुफ के पास बैट कर अपने हाथों से उसे खिलाया हमेशा शैतानी करने वाला बच्चा आज एक गुड बॉई बन गया था बे स्वाद दल्या भी उसने चुप चाप खा लिया हाला कि अंतरा को ये बे अदब लड़का पसं नहीं था लेकिन उसके दिल में धुरुफ के लिए कोई बैर भी नहीं था दल्या खिलाने के बाद अंतरा ने एक ग्लास में फ्रूट जूस भरा और धुरुफ को दिया धुरुफ जूस भीने लगा उसके बाद अंतरा दल्या की खाली प्लेट उठा कर किचन की तरफ जाने लगी लेकिन तुरंट धुरुब ने अंतरा को रोक लिया अंतरा ने रुक कर धुरुफ की तरफ देखा उसी पता था, कि ये शरारती बच्चांसे आसानी से जाने नहीं देखा अंतरा ने धुरुव की तरफ सवालिया नजर से देखा धुरुव ने अंतरा को पूछा क्या तुम प्लेट धोने जा रही हो? जवाब में अंतरा ने कहा हाँ, तुम्हें कुछ चाहिए तो वापस आते वक लेकर आऊंगी इसके जवाब में धुरुव ने कहा मुझे कुछ नहीं चाहिए मैं बस ये कहना चाहता हूँ कि तुम्हें वो प्लेट धोने की जरूरत नहीं है वो ज़ादा महेंगी भी नहीं है उसे फैक दो ये सुनकर अंतरा को बड़ा अजीब लगा उसे समझ नहीं आया कि धुरुव प्लेट्स फैकने को क्यों कह रहा है उसने धुरुव से कह दिया कि वो इस तरह घर की चीज़ें फैक नहीं सकती वैसे भी अंतरा ऐसा कुछ करने के बारे में नहीं सोच सकती थी लेकिन अंतरा को पता था कि अगर धुरुव की बात मान कर उसने ऐसा किया भी तो लता को और एक बहाना मिल जाएगा और वो उसके सर पर चड़ करना चीगी अंतरा ने धुरुव से पूछा मुझे बहुत खुशी हुई कि तुम मेरा इतना खयाल करते हो कि मुझे प्लेट्स भी नहीं धोने देते ये सुनते ही धुरुव ने मुँ फुला कर कहा हम मैं क्यों तुमारा खयाल करूँ मुझे तो बस ये डर है कि कहीं तुम मेरे घर के प्लेट्स गिरा कर तोड़ ना दो लेकिन तुम हो की समझी नहीं रही अंतरा धुरुव से बहस नहीं करना चाहती थी उसने धुरुव को भरोसा दिया कि वो बहुत ध्यान रखेगी ताकि कोई प्लेट उसके हाथ से न गिर जाए लेकिन धुरुव चड़ गया कि अंतरा उसकी बात मान क्यों नहीं रही धुरुव ने अंतरा को ओडर दे दिया कि जो काम उसने मना कर दिया है वो अंतरा को नहीं करना है अंतरा को समझा गया कि फिर से धुरुव अपनी जित पर उतराया है अंतरा ने गहरी सांस ली और कहा ठीक है मैं प्लेट थोनी नहीं जाओंगी लेकिन उसके लिए तुम्हें मुझे वजा तो बतानी पड़ेगी कि तुम क्यों मुझे मना कर रहे हो ध्रूव ने जवाब दिया कोई वजा नहीं है ये बोलते हुए ध्रूव ने अपनी नजरे फेर ली ये देखकर अंतरा ने कहा ठीक है फिर तुम प्लेट्स थोगे जूनियर मिस्टर देख्षित अंतरा की ये कहते ही ध्रूव ने एक आहां भरी और कहा लगता है अब तुम्हें बताना ही पड़ेगा बात ये है कि आज सुबा मैंने मेरी दीटी को डिश वाशर की बोतल में ट्रांस्पेरिन लिक्विड डालते हुए देखा था अगर तुमने डिश वाशर यूज किया तो तुम्हें भी मेरी तरह चोट लग जाएगी ये सुनकर अंतरा हकी बक्की रह गई ध्रूव ने आगे कहा अब मिल गई वजा वो लिक्विड बहुत जलता है इसलिए तुम्हें कब से मना कर रहा था अंतरा ने ध्रूव से पूझा लेकिन तुम मेरी मदद क्यों कर रहे हो ये सुनते ही ध्रूव ने अपनी घमंडी लहजे में कहा तुम्हारी मदद कौन करेगा एक तो मेरी फैमिली घर पर नहीं है अगर तुम्हारे हाथ को कुछ हो गया तो मेरा ध्यान कौन रखेगा अगर मुझे भूक लगी तो मेरे लिए खाना कौन बनाएगा ये सुनकर भी अंतरा ने ध्रूव को कोई जवाब नहीं दिया वो उसके साथ बहस नहीं करना चाहती थी अंतरा सीधा वहां से किचन में गई और डिश वाशर की बोतल उठा कर ध्यान से उसका धक्कन खोल कर उसे सूंगा उसमें से डिश वाशर की स्मेल नहीं आ रही थी वो बोतल भी ट्रांसपेरन नहीं थी इसलिए बाहर से देख कर किसी को पता भी नहीं चलेगा कि उसमें क्या भरा हुआ है अगर ध्रूबने चेतावनी नादी होती और अंतरा ने प्लेट्स धोने के लिए इसे डिश वाशर समझ कर लिक्विड अपने हाथों में लिया होता तो उसके हाथ हमेशा के लिए खराब हो जाते अंतरा को खयाल आया कि गाईतरी ने अब तक खार नहीं मानी थी और फिर अचानक उसे याद आया कि पहले किचन में प्लास्टिक की डिश वाशर लिक्विड की बोतल हुआ करती थी लेकिन आज स्टेनलेस टील की बोतल थी क्योंकि प्लास्टिक को तो सल्फियूरिक एसिट बिगला देता है लेकिन स्टेनलेस अंतरा ने प्लेट, चमच वगएरा थोए और उसकी जगा पर रख दिये उसके बाद अंतरा वापस ध्रूफ के पास चली गई और शाम तक उसी के कमरे में रही महेश लता और गाहितरी लोटे तब तक शाम का सूरज लगबग धल चुका था महेश की गाड़ी के डिक की डिग की डिजाइनर कपड़े, जूते, थोड़ी बहुत जूलरी और कॉस्मेटिक से भरी पड़ी थी वो सारा समान निकाल कर जब वो लोग घर में दाखिल हुए, तब अंतरा ने सब के लिए खाना बना कर डानिंग टेबल पर तयार रखा था उन लोगों को देखते ही अंतरा सोफे से उठी और टेबल की तरफ इशारा करते हुए कहा आप लोग शॉपिंग करके ठग गए होंगे, आईए, खाना तयार है गाईतरी अंतरा के खूपसूरत हाथों को भटी आँखों से देखती रह गई उसके मूँ से अपने आप निकल गया तुम्हारे हाथ तो… ये सुनते ही लता ने तुरंट गाईतरी की तरफ देखा लेकिन गाईतरी आगे कुछ नहीं बोल पाई अंतरा ने ऐसे बरताफ किया, जैसे उसे कुछ पता ही नहीं है उसने अपने हाथों की तरफ देखते हुए गाईतरी से पूछा मेरे हाथों को क्या हुआ? लेकिन लता ने तुरंत मामला संभालते हुए मुस्कुरा कर कहा अरे कुछ नहीं, वो गायतरी तो तुमारे हाथ के खाने की तारीफ करना चाहती थी ये सुनकर महेश ने हसते हुए कहा आपने क्या बनाया है मैं संतरा, जरा मैं भी तो देखू अंतरा ने महेश को डानिंग टेबल के पांस ले जाकर सर्विंग बोल में हर एक डिश दिखाते हुए बताया रोटी, बठर चिकन, कड़ाई पनीर, दाल मकनी, जीरा राइस और सालेड मिस्टर दीक्षित अगर इसके अलावा आपको और कुछ खाना हो तो बताये, तुरंट बन जाएगा महेश ने तुरंट जवाब दिया अरे कैसी बात कर रही हो? रोटी, बठर चिकन, कड़ाई पनीर, दाल मकनी, जीरा राइस और सालेड मिस्टर दीक्षित अगर इसके अलावा आपको और कुछ खाना हो तो बताये, तुरंट बन जाएगा महेश ने तुरंट जवाब दिया अरे कैसी बात कर रही हो, इतना काफी है, अब और किसी चीज की ज़रूरत नहीं है टेबल पर लगा खाना देखकर महेश के मुँ में पानी आ गया पूरे दिन शॉपिंग करने के बाद सबको बहुत भूख लगी थी, खास कर महेश को वैसे भी औरत के साथ शॉपिंग करना आसान काम नहीं होता उपर से महेश के साथ तो आज दो औरते थी महेश ने डाइनिंग टेबल पर बैठते हुए कहा लता, खाना देखने से तो लग रहा है कि में संतरा तुमसे भी अच्छा खाना बनाती है ये सुनकर लता ने महेश को मन में बहुत गालियां दी लेकिन चहरे पर हमेशा की तरह नकली मुसकुराहट रखते हुए वो उसकी बाद से सहमत हुई महेश ने लता से पूछा तो फिर किसका इंतिजार कर रही हो? आओ, खाना खाते हैं मुझे तो बहुत भूग लगी है इतना बोलने के बाद कुर्सी पर बैठते हुए महेश को अपना अन्मोल रतन याद आ गया और उसने अंतरा से पूछा ध्रोफ ठेक है? उसने खाना खाया? अंतरा ने महेश को जवाब दिया हाँ, बेटर है और मैंने उसे दोनों टाइम दलिया खिलाया है ये सुनकर गयतरी अंतरा को ताना मारने से नहीं चूगी उसने अंतरा से कहा पापा के लिए तुमने इतना सारा खाना बनाया लेकिन ध्रोफ के लिए बेसवाद दलिया? तुम सच में दोगली हो? गयतरी की बात सुनकर अंतरा को बिल्कुल गुस्सा नहीं आया उसने शांती से गयतरी को जवाब दिया तुम में इतनी भी कॉमन सेंस नहीं है कि ध्रोफ के चहरे पर चोट आई है इसलिए उसे तेल मसाले वाला खाना नहीं देना चाहिए और नॉन्वेश तो बिल्कुल नहीं तुमने कभी किचन में पाउं रखा होता तो पता जलता न कि कौन सी देश कैसे बनती है? ये सुनकर गयतरी चौंक कई वो महेश के सामने अंतरा की बिजज़ती करना चाहती थी लेकिन उसने सोचा भी नहीं था कि अपनी कही हुई बात पर वो खुद ही जलील हो जाएगी गयतरी इतनी गुस्से में थी कि वो अंतरा को थपण मार देना चाहती थी लेकिन लता ने उसे इशारा करके चुप रहने को कहा था और फिर लता ने ही अंतरा को जवाब देते हुए कहा सबकी अपनी अपनी खासियत होती है तुमने सही कहा गयतरी को खाना तो क्या चाए बनाना भी नहीं आता लेकिन उसके बदले उसने पढ़ाई में मेहनत की है और यहां तक की अब्रॉड में भी पढ़ाई करके आई जो की हमारी फैमिली के लिए बड़े गर्व की बात है लता की बात से सहमत होते हुए महेश ने भी यही कहा कि अजुकेशन बहुत ज़रूरी है उसके बाद उसने गाहितरी की तारीफ में कहा गायत्री ने कम उम्र में काफी अच्छी क्वालिफिकेशन हासिल कर ली है गायत्री को देख कर मुझे अपना बच्पन याद आ गया लता ने महेश की बात को आगे भणाते हुए कहा आपने ठीक कहा, गायत्री इतनी स्मार्ट है फिर भी नई चीजों को सीखने के लिए हमेशा तयार हैती है वो बिलकुल आपके जैसी है लता ने बड़ी चलाकी से गायत्री को एक और बार बेवकूप साबित होने से बचा लिया था अब अंतरा भी मामली को जादा लंबा नहीं खीचना चाहती थी उसके बाद माहौल शांत हो गया और सब लोग खाना खाने बैट गए गायत्री भी एक आज्याकारी बेटी बनते हुए महीश की प्लेट में खाना परोज रही थी और उसी पापा पापा कह रही थी उन लोगों को पता नहीं था